हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका संडे की आर्ट क्लास में। आज हम बनाने जा रहे हैं पेपर पपेट। तो देखिए, इस तरह से आपका जो पेपर पपेट है वो बनके तैयार होगा और बच्चे जो हैं इस तरह से इस पेपर पपेट को यूज़ कर सकते हैं और कोई भी story telling करने के लिए इस तरह से वो कोई भी करेक्टर बना के अपनी जो story telling है उसको और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो इसके लिए हमें चाहिए एक शीट, इस तरह से रेक्टेंगुलर शीट चाहिए आपको। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेप है उसमें हम इस शीट को इस तरह से फोल्ड करेंगे। इस शीट को हम सेंटर फोल्ड नहीं कर रहे हैं, इसको हमने इस तरह से इतना फोल्ड किया है ताकि ये जो पोर्शन है इसके ऊपर इस तरह से हम बेंड करके इसको फिक्स कर सकें। तो ये जो चौड़ाई है आप बच्चे के हाथ के हिसाब से सेट कर सकते हैं, जिसमें उसका हाथ जो है वो आसानी से चला जाए और वो पेपर पपेट को अच्छे से यूज़ कर पाए। तो इस शीट को हम फिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो इस पपेट को बनाना बहुत ही इजी है और बच्चे जो हैं इसको बहुत ही पसंद करेंगे, उनको ये पेपर पपेट जो है बहुत ही अच्छा लगेगा और उनकी जो और उनकी जो स्टोरीज़ हैं वो और भी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं इस पेपर पपेट के यूज़ के साथ। अब आपका जो नेक्स्ट स्टेप है, आपको इसको सेंटर फोल्ड करना है। तो आप इसको इस तरह से सेंटर फोल्ड करेंगे। अब सेंटर फोल्ड में आपने ध्यान रखना है, जिस साइड से आपने इसको फिक्स किया है वो शीट आप बाहर की तरफ रख रहे हैं और जो आपका प्लेन शीट है वो आप अंदर की तरफ रखेंगे। आपने इस तरह से इसको सेंटर फोल्ड कर लिया। उसके बाद आपको एक और फोल्ड करना है। ये जो ओपन साइड है इसको आप इस तरह से बैक साइड फिर से फोल्ड करेंगे। तो इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी कर लेंगे, इसको भी हम बैक फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से बच्चा जो है अपना हाथ डाल के इसको पेपर पपेट को यूज़ कर सकेगा। अब आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपको इस शीट को आपस में फिक्स करना है। तो हम इसको इस तरह से फिक्स कर लेंगे। ये मेन स्टेप जो है ये सभी पपेट में इसी तरह से यूज़ होगा। उसके बाद आप शेप्स जो हैं फेसेस जो हैं वो अलग-अलग बना सकते हैं पपेट के लिए। जैसे हम अभी यहाँ पे डॉग की शेप फेस जो है, डॉग का फेस ट्राई कर रहे हैं, तो बच्चे कुछ और भी फेस जो है वो ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, ये जो मेन पार्ट है वो पपेट का रेडी हो गया है। अब इसका फेस हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने इस तरह से डॉग के जो ईयर्स हैं वो कट कर लिए हैं। तो आप इस तरह से शेप देख लीजिए, इस तरह से हमने ये शेप कट की है डॉग के ईयर्स के लिए। और ये इस तरह से हमने डॉग का जो है नोज़ ये हमने कट किया है। और आइज़ हम यहाँ पे रेडीमेड आइज़ जो मिलती हैं हमने वो यूज़ कर ली हैं यहाँ पे। तो इन सबको हम यहाँ पे अभी फिक्स करेंगे। और इसके साथ ही हमने टंग के लिए इस तरह की शीट जो है वो कट कर ली है, तो इसको हम यहाँ पे अंदर इस तरह से फिक्स कर देंगे। तो चलिए हम इसको फिक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे नोज़ फिक्स कर लिया डॉग का। इसी तरह से हम ये ईयर्स फिक्स कर लेंगे यहाँ पे। तो देखिए इस तरह से हम आईज़ फिक्स कर रहे हैं। और इसको बनाना इतना इजी है कि अगर आप बच्चों को ये सब कटिंग करके दे देंगे तो बच्चे खुद ही इन सबको अच्छे से फिक्स कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये जो फेस है डॉग का वो रेडी हो गया है। अब हम टंग भी फिक्स कर लेते हैं। इस तरह से हमने डॉग का जो करेक्टर है वो रेडी कर लिया है, तो बच्चे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम बहुत सारे करेक्टर जो हैं बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए क्रोकोडाइल बना सकते हैं। तो इस तरह से बच्चे जो हैं काफ़ी सारे करेक्टर्स जो हैं वो खुद ही बना सकते हैं, जिसको वो अपनी स्टोरीज़ में यूज़ कर सकते हैं। पेपर पपेट जो है वो बच्चों की स्टोरीज़ को और भी इंटरेस्टिंग बना देती हैं, तो इसको आप अपनी क्लास में ज़रूर ट्राई करिएगा और बच्चे इसके साथ बहुत ही एंजॉय करेंगे, उनको स्टोरी भी और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you friends.